मैं जब फ्रंट लाइन वारियर से डॉक्टर से बात करता हूं तो मुझे बताते हैं कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने योग को भी अपना सुरक्षा कवच बनाया साथियों, दुनिया के अधिकाओं देशों के लिए योग दिवस को उनका सदियों पुराना सनस्कृतिक परवन नहीं है इस मुश्किल समय में इतनी परिशानी में हैं लोग इसे आसाने से भूल सकते थे इसके उपेक्षा कर सकते थे लेकिन इसके विपरित लोगों में योग का उत्सा और बड़ा है योग से प्रेम बड़ा है पिछले डेड़ सालों में दुनिया के कोने कोने में लाखों नए योग साधक बने हैं योग क्या जो पहला परियाए सैयम और अनुसाशन को कहा गया है सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी कर रहे हैं साथियों जब करोना के अद्रिश्य वाइरस से और इस अद्रिश्य वाइरस ने दुनिया में जब दस्तक दी थी तब कोई भी देश साधनों से, सामर्थ से और मानसिक अवस्ता से इसके लिए तयार नहीं था हम सभी ने देखा है कि ऐसे कठीन समय में योग आत्म बल का एक बड़ा मध्यम बना योग ने लोगों में ये भरोशा बढ़ाया कि हम इस बिमारी से लड़ सकते हैं मैं जब फ्रंट लाइन वारियर से, डॉक्टर से बात करता हूँ तो मुझे बताते हैं कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने योग को भी अपना सुरक्षा कवच बनाया डॉक्टरों ने योग से खुद को भी मजबूत किया और अपने मरीजों को जल्दी स्वस्त करने में इसका उपयोग भी किया और आज अस्पतालों से इसी कितनी इस तस्वीरे आती है जहां डॉक्टर्स नर्सेस मरीजों को योग सिखा रहे हैं तो कहीं मरीज अपना अनुभव साजा कर रहे हैं प्राणायम अनुलोम बिलोम जैसे ब्रितिंग एक्सेसाइज यह हमारे रेस्पिरेटरिस सिस्टिम को कितनी ताकत मिलती हैं यह भी दुनिया के विशर सग्या खुद बता रहे हैं